एक बेहतरीन Exclusive Research आती हुई दिख रही है आपके लिए Zee Business की तरफ से, और हमारे साथ हैं आशीष चतुर्वेदी बताने के लिए तैयार आपको एक बेहतरीन रिसर्च। और ये रिसर्च है कुछ कंपनियों की डीलिस्टिंग को लेकर, और ये क्यों डीलिस्टिंग हो रही है, और जब डीलिस्टिंग हो रही है तो फेयर प्राइस क्या होनी चाहिए और क्या डेवलपमेंट हो रहे हैं, वो जरा आपको जानना और समझना जरूरी है। आपको याद होगा डीलिस्टिंग और इस तरह के कॉर्पोरेट एक्शन पर हम लगातार बार बार आपको फेयर वैल्यू निकालकर ये बताने की कोशिश करते हैं। अगर आपको पुराना ध्यान में होगा तो आपको ये पता होगा कि वेदांता जब सतासी रुपए के आसपास डीलिस्टिंग ऑफर आया था तब हम कहते थे कि इसका भाव सवा तीन सौ रुपये होना चाहिए, वहां से चार गुना आज देखिए उन लेवल के आसपास है। तो दो ऐसी ही बेहतरीन कंपनियों पर रिसर्च लेकर आए हैं आशीष। आशीष बताइए क्या है पूरी रिसर्च आपकी डीलिस्टिंग को लेकर?
बिल्कुल सर, बताता हूँ दो कंपनीज कौन सी जिनका आपने जिक्र किया। बीसी जिंदल ग्रुप की दो कंपनीज हैं, नाम है Jindal Photo और जिंदल पॉली इन्वेस्टमेंट्स। ये दो कंपनियां साथ साथ में इसका केस हम समझेंगे। सबसे पहले अगर आप देखें तो दोनों कंपनीज का भाव समझ लेते हैं, तब हमें समझ में आएगा। Jindal Photo अगर आप देखें तो फिलहाल चल रहा है तीन सौ अठारह पर, और Jindal Poly Investment ये देखें तो तीन सौ छब्बीस, तीन सौ सत्ताईस के आसपास है, तो लगभग सिमिलर भाव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। डीलिस्टिंग ऑफर समझ लीजिए पहले कि जो कंपनी ने इंडिकेटिव प्राइस क्या दिया, जिस भाव पर उन्होंने प्रस्ताव दिया है निवेशकों को कि वो डीलिस्ट करना चाहते हैं। Jindal Photo टू सिक्सटी नाइन रुपीस का भाव दिया है, Jindal Poly Investments दो सौ तिरपन का। इंटरेस्टिंग बात अब देखिए कि अगर आप कंपनी का मार्केट कैप और केवल पिछले छह महीने का मुनाफा अगर आप देखेंगे तो आपको स्टोरी थोड़ी बहुत समझ में आने लगी। हालांकि ये सिर्फ ट्रेलर है, स्टोरी अभी बाकी है। मार्केट कैप अगर आप देखें तो Jindal Photo का है तीन सौ बारह करोड़ का, और अगर इसके छह महीने का पैट अगर आप देखें यानी मुनाफा, वो पांच सौ छियालीस करोड़ है। Jindal Poly Investments market cap है करीब करीब तीन सौ पचास करोड़ की, और पिछले छह महीने का जो मुनाफा कंपनी ने दर्ज किया है वो छह सौ इकतालीस करोड़ का है। सर शेयर होल्डिंग पैटर्न समझ लेते हैं, फिर हमें समझ में आएगा कि आगे और कितनी वैल्यू, क्या फेयर वैल्यू इसकी निकल कर आएगी। तो Jindal Photo अगर आप देखें तो प्रमोटर जो है सेवेंटी टू पॉइंट सेवन टू परसेंट जो है हिस्सेदारी होल्ड करते हैं। Jindal Poly Investments में सेवेंटी फोर पॉइंट सिक्स थ्री। पब्लिक की अगर आप देखें हिस्सेदारी आपकी स्क्रीन पर फिलहाल फ्लैश हो रही है। अब दरअसल जैसे कि मैंने बताया कि असल कहानी अभी शुरू होती है। इन दोनों कंपनीज के पास जो है जिंदल इंडिया पावर में जो है हिस्सेदारी है। ये प्लांट को समझना होगा। देखिए एक समय में काफी स्ट्रेस्ड प्लांट हुआ करता था जिसको बैंकर्स ने और क्रेडिटर्स ने जो है इनकी इक्विटी ले ली थी, लेकिन एक स्पेशल रेजोल्यूशन के माध्यम से, एक स्पेशल तरीके से प्रमोटर्स ने जो है प्लांट को वापस ले लिया और ये प्लांट लिया इन्होंने ढाई हजार करोड़ में। मई दो हज़ार इक्कीस में इस प्लांट का जो है रेजोल्यूशन हुआ और अब फिलहाल इस प्लांट के ऊपर गौर करेगा सर, पूरी क्षमता पर चल रहा है, हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पर यह प्लांट चल रहा है। और ये हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के साथ जब ये प्लांट चलता है तो साल में तीन हजार करोड़ की आय आती है।
ओ।
और 300 करोड़ का आता है मुनाफा।
अच्छा।
और इन दोनों कंपनीज की जो है ना इसमें हिस्सेदारी है, इतने बेहतरीन 1200 मेगावाट का ये प्लांट है।
हम्म हम्म।
अब इसकी रिप्लेसमेंट वैल्यू आप कैलकुलेट करके देखेंगे इस प्लांट की जिनमें इनकी हिस्सेदारी है, वो करीब करीब आती है 6600 करोड़ की। 6600 करोड़ की रिप्लेसमेंट वैल्यू है, लेकिन हम थोड़े से जेनरस हो जाते हैं। हमने क्या किया, आप टैक्स हटा लीजिए, आप अन्य खर्च हटा लीजिए, करीब करीब आधा कर लीजिए, साढ़े तीन हजार करोड़ लीजिए इसकी वैल्यू।
हम्म।
और साढ़े तीन हजार के हिसाब से अगर आप दोनों कंपनीज में हिस्सेदारी देखें, हिस्सेदारी आपकी स्क्रीन के सामने लेकर आते हैं। इस पावर प्लांट में हिस्सेदारी किसकी कितनी है, Jindal photo 42.9%, Jindal poly investments 45.11%।
हम्म
तो अगर 3500 करोड़ के आसपास का जो है आप इसकी रिप्लेसमेंट वैल्यू निकाल के देखते हैं और इसको फैक्टर इन करते हैं इनकी हिस्सेदारी के मुताबिक, तो Jindal Photo की जो इस प्लांट में हिस्सेदारी है इसकी वैल्यू निकल कर आती है करीब 1500 करोड़। Jindal Poly Investments की आती है 1580 करोड़। ये सिर्फ प्लांट की वैल्यू मैं आपको बता रहा हूं, इससे पहले तो मुनाफा भी है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था।
हम्म
अब इसको अगर आप और समझिए सर डीप में कि पर शेयर इसकी वैल्यू कितनी आएगी, फिर हम डीलिस्टिंग प्राइस एक और बार देखेंगे।
हम्म
<laughs> सर मैं तो अभी तक हैरान हूं, Jindal Photo करीब एक करोड़ है, राउंड ऑफ समझ लीजिए शेयर इनके पास है ना टोटल मिलाकर।
हाँ, हम्म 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 हम्म
तो जो 1501 करोड़ इनके प्लांट की वैल्यू है, इसको अगर आप देखें तो प्रति शेयर, सिर्फ प्लांट की वैल्यू बताऊंगा अभी, आ, सिर्फ स्टॉक की वैल्यू चौदह सौ सतहत्तर, चौदह सौ सतहत्तर जो प्लांट की वैल्यू प्रति शेयर निकल कर आती है वो है।
हम्म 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 क्या हम्म
Jindal Poly Investments यहां पर भी अगर आप देखें तो करीब एक करोड़ ही शेयर है और इनकी हिस्सेदारी है अगर आप देखें तो 45.11%।
हम्म
तो इसके हिसाब से जो प्लांट है, प्लांट को पर शेयर में वैल्यू करके देखेंगे तो 1512। एक बार डीलिस्टिंग प्राइस सर फिर से देख ले
<laughs> क्या इंडिकेटिव प्राइस कितनी बताई है इन्होंने डीलिस्टिंग की? दो सौ उनहत्तर और दो सौ तिरपन रुपए।
सर। बिल्कुल
और डेट्स क्या है इसकी?
सर, डेट बता देता हूं, अभी ई वोटिंग होने वाली है इनकी, तो जिंदल पॉली इन्वेस्टमेंट्स की होगी 29 जनवरी को और Jindal Photo की होगी 23 जनवरी को।
हम्म हम्म ओके। अच्छा, तेईस जनवरी को Jindal Photo की होनी है, उनतीस जनवरी को Jindal Poly Investment की होनी है।
जी सर।
ओके, सो बेसिकली पूरी कहानी क्या है ये समझ लीजिए। इन दोनों कंपनियों के पास एक ऐसा प्लांट है जिसकी जबरदस्त वैल्यू है। वो प्लांट है जिसमें लगभग लगभग 45 परसेंट हिस्सेदारी दोनों की है आ, और वो, वो इन दोनों की एक सब्सिडरी है, उसके अंदर प्लांट है। हुआ ये कि ये प्लांट पहले कुछ दिक्कतों की वजह से बंद हो गया था, बैंकर्स ने ले लिया था। फिर 2017 में बैंकर्स ने 75 परसेंट हिस्सेदारी कर ली। अब जो एक वो स्विस चैलेंज मेथड आया था उसके चलते हुए कंपनियों ने, प्रमोटर्स ने वापस इस प्लांट को अपने पास ले लिया ढाई हजार करोड़ रुपए में। ठीक है, अब प्लस उन्होंने कुछ डेट वेट भी लिया होगा, ये सब है। आज की तारीख में अगर आप 1200 मेगावाट का प्लांट लगाने जाएं और साढ़े पाँच करोड़ रुपए पर मेगावाट लोएस्ट साइड पर भी पकड़े, तब भी सात हजार करोड़ के आसपास की वैल्यू होती है। अब नो डाउट आप होल्डिंग कंपनी का डिस्काउंट भी दोगे, सारा कुछ करोगे और अगर आप डीलिस्टिंग हो रही है तो एक तरह से आप टैक्स की भी कैलकुलेशन करें, तब भी मेरा ये समझना है मिनिमम मिनिमम बारह सौ रुपये बारह सौ रुपये की तो फेयर वैल्यू दोनों कंपनियों की होती है। तो जो इन्वेस्टर्स टेंडर करना चाहते हैं डीलिस्टिंग ऑफर में, उन्हें ये सोचना चाहिए कि किस भाव में इंडिकेटिव प्राइस, सिर्फ इंडिकेटिव प्राइस यानी कि वो प्राइस है जो कंपनी आपको बता रही है, ये इंडिकेटिव प्राइस ठीक उस तरह की है जैसे वेदांता ने आपको सतासी रुपये बताई थी, एटी सेवन रुपीज फोर्टी पैसा। आपको क्या भाव में देना है वो आप डिसाइड करेंगे, करेक्ट। उस समय हम कहते थे कि सवा तीन सौ रुपये के आसपास, तीन सौ बीस रुपये के आसपास जो फेयर वैल्यू होता है जो एल आई सी डिसाइड करता है। यहाँ पर फेयर वैल्यू मैं आपसे थोड़ा सा कम कर देता हूँ, बारह सौ रुपये के आसपास फेयर वैल्यू होता है, पंद्रह सौ भी छोड़ दीजिए, बारह सौ क्या। और क्यों कंपनी डीलिस्ट कर रही है इस वक्त वो समझने वाली बात। आप कंपनी के पीछे जाकर रेवेन्यू देखेंगे, सब देखेंगे, आपको जीरो जीरो नजर आएगा, कुछ नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि जो कुछ रेवेन्यू वो सब्सिडरी कंपनियों में है, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि मई 2021 में इन्होंने प्लांट अपना ले लिया। जब प्लांट वापस आ गया इनके पास में, और अब प्लांट आज चल रहा है फुल कैपेसिटी में। इस कैपेसिटी का प्लांट अगर अभी पता नहीं कि कितना रेवेन्यू आएगा क्या नहीं आएगा, क्योंकि वो डीप डाउन सब्सिडरी में है, लेकिन अगर इस कैपेसिटी में फुल प्लांट चले तो तीन हजार करोड़ का रेवेन्यू सालाना होता है और तीन सौ करोड़ का सालाना मुनाफा ऑन एन एवरेज बनता है, यानी डेढ़ सौ डेढ़ सौ करोड़ का मुनाफा ये बनता है। पिछले क्वार्टर में आप प्रॉफिट देखेंगे छह महीने में तो कंपनी के मार्केट कैप से ज्यादा प्रॉफिट है, लेकिन हो सकता है इसमें कुछ राइट बैक्स हों, कुछ एडजस्टमेंट हो, पता नहीं, वो डिटेल नहीं है। लेकिन मेरा ये समझना है जब आप डीलिस्टिंग के लिए शेयर दे रहे हो तो आपको ये सोचना जरूरी है कि आपको किस प्राइस पर ऑफर करना चाहिए। अब ये ये पूरी कैलकुलेशन है इन दो कंपनियों। वैसे इस ग्रुप की दो कंपनियां और डीलिस्ट हो रही, चार कंपनियों को एक साथ डीलिस्ट करा है, एक यूनिवर्सिस फोटो या कुछ करके, एक कंसोलिडेटेड इन्वेस्ट करके। तो इसका मतलब क्लियर कट है, प्रमोटर कंपनी को डीलिस्ट तब कराते हैं जब उन्हें उनमें डीप वैल्यू नजर आती है और ऐसा लगता है कि इनके लिए पुरानी जितनी प्रॉब्लम थी वो सारी सोल्व हो गई, प्लांट वापस कंपनी के पास आ चुका है, फुल कैपेसिटी पे चल रहा है, रिजोल्यूशन सारे हो चुके हैं और इसलिए कंपनी का इरादा है। तो आप सोचिए बारह सौ रुपए के आसपास की फेयर वैल्यू आप दोनों कंपनी की माने बारह सौ बारह सौ रुपए, तब भी स्टॉक तीन सौ रुपए के आसपास है। तो ये है बड़ी Exclusive Research. और मैं आ, ये तो आम इन्वेस्टर्स जिनके पास शेयर है उनके लिए तो है ही, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूं हमारे सारे एनालिस्ट से, हमारे सारे एक्सपर्ट से, प्लीज इस डीलिस्टिंग को पढ़ें। ये पढ़ने और समझने के लिए आपके लिए, मतलब नॉलेज लेने के लिए बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि किस तरह से कंपनियों में डीप डाउन वैल्यू होती है और आपको उस वैल्यू को कैसे निकालना चाहिए, ये भी समझने वाली चीज है। कई बार हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है जब हम अंदर डीप में जाकर स्टडी करते हैं, डिटेल निकालते हैं, तो ये सीखने वाली चीज है एनालिस्ट लोगों के लिए भी, एक्सपर्ट्स के लिए भी। तो ये है वो बेहतरीन रिसर्च जो आशीष और हमारी टीम करके लाई है। तो दो स्टॉक हैं सुर्खियों में जो डीलिस्ट होने को तैयार है। तेईस तारीख को मेरे ख्याल से Jindal Photo की है और उनतीस तारीख को जिंदल इन्वेस्टमेंट Poly Investment की है।
आपको अपनी डीलिस्टिंग के बारे में अपनी राय देनी है कि डीलिस्टिंग की जाए या नहीं की जाए। उसके बाद रिवर्स बुक बिल्डिंग के चलिए आपकी बुक बनेगी, आपको किस प्राइस पर डीलिस्ट करवाना है ये शेयर होल्डर्स के हाथ में। वैसे पचहत्तर पचहत्तर परसेंट के आसपास होल्डिंग ऑलरेडी प्रमोटर की है, राइट?
बिल्कुल सर।
चलिए देखते हैं क्या कुछ होता है आगे। आ, शुक्रिया आशीष, ये बेहतरीन रिसर्च हमारे दर्शकों तक लाने के लिए।